कल से शुरू होने वाली है पांच मैचों की टेस्ट सीरीज इंडिया और इंग्लैंड के बीच में, और जहां हर कोई काफी एक्साइटेड है कि यहाँ पे दोनों इस मैचेस के लिए साथ में कि दोनों की Playing 11 क्या होने वाली है, हमें कौन से खिलाड़ी मैदान में उतरते हुए नजर आने वाले हैं।
बिल्कुल।
वहीं इससे पहले एक बड़ी खबर सामने आई है, आपको अगर बताएं तो इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने मैच से एक दिन पहले ही कर दिया है अपनी Playing 11 का ऐलान। यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ ज्यादा ही कॉन्फिडेंस नजर आई है यहाँ पे, या ओवर कॉन्फिडेंस कहे ऐसा, क्योंकि यहाँ पे तीन दिन पहले ऑलरेडी आई, प्रैक्टिस सेशन भी ढंग से नहीं किए और वहां पर उसमें भी एक दिन पहले Playing 11 का ऐलान कर दिया।
बिल्कुल।
सबसे शॉकिंग नजर आएगा अगर आपको बताएं तो जेम्स एंडरसन जो सबसे बड़े दिग्गज है इनकी टीम के, सबसे यहाँ पे अगर बात करें कि यहाँ पे जो पुराने इनकी टीम के हैं, जो लंबे समय से खेलते हुए आ रहे हैं, उन्हीं को यहाँ पे पहले टेस्ट के लिए मौका नहीं दिया है, जो लगातार सबसे घातक साबित हो सकते हैं इंडिया की टीम के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल मान्या, इन्होंने पहले ही दे दिया, एक दिन पहले ही अपना Playing 11 का ऐलान कर दिया और साथ ही साथ चौंकाने वाला Playing 11 है, एंडरसन गायब है, इतने एक्सपीरियंस है, इतने अच्छे गेंदबाज हैं, उनको टीम में ना रखना, Playing 11 में ना रखना कहीं ना कहीं एक चौंकाने वाला खबर है और पता नहीं क्यों उनको नहीं रखा गया, एक बड़ा सवाल होगा जब तक कोई क्लेरिफिकेशन नहीं आएगा।
हम्म बिल्कुल
साथ ही साथ कई नए खिलाड़ियों को भी मौका दिया गया है, अब देखने वाली बात होगी किस तरीके से इनका परफॉर्मेंस रहता है।
बिल्कुल।
एक बार नज़र भी डालेंगे हम आखिर क्या है Playing 11 इंग्लैंड का।
बिल्कुल, अगर इंग्लैंड की Playing 11 की बात करें, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसमें है Zak Crawley, Ben Duckett, Ollie Pope, Joe Root, Jonny Bairstow, Ben Stokes captain, Ben Foakes wicket keeper, Ryan Ahmed, Tom Hartley, Mark Wood और जैक लीच। ये इंग्लैंड की Playing 11 है। पहले टेस्ट के मुकाबले के लिए काफ़ी शॉकिंग चीज़ें देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली पहले जो हमने हाईलाइट किया कि जेम्स एंडरसन को शामिल नहीं किया है, दूसरा ये कि सिर्फ एक पेसर के साथ टीम इंग्लैंड उतरने वाली है, बाकी तीन स्पिनर रखे हुए हैं इन्होंने, रियान अहमद, टॉम हार्टली जो कि अपना डेब्यू करने जा रहे हैं कल, अभी तक इनका टेस्ट में डेब्यू हुआ नहीं है लेकिन कल अपना पहला मुकाबला खेलने जा रहे हैं। उसके अलावा जैक लीच, ये तीन स्पिनर और एक अकेले पेसर सिर्फ मार्क वुड के साथ उतरेगी।
मार्क वुड, बिल्कुल
ऑब्वियसली जो रूट भी बॉलिंग कर लेते हैं, वो भी करेंगे ही ऑब्वियसली, तो वो भी स्पिन का ऑप्शन देते हैं, यानी सिर्फ एक पेसर के साथ आप उतर रहे हो, मतलब माना कि टर्निंग पिचेस है यहाँ पे, लेकिन मुझे लगता है कि एटलीस्ट सिर्फ एक पेसर के साथ जाना, ये डिसीजन इतना अच्छा नहीं हो सकता माइट बी।
बिल्कुल। और बेन स्टोक्स कप्तान है, बेन स्टोक्स और जॉनी बेस्ट्रो की बात करें तो ये एक बहुत बड़े प्लस पॉइंट हो सकते हैं और बहुत बड़ा ड्रॉबैक होने वाला है इंडियन टीम के लिए, क्योंकि ये दो खिलाड़ी जितना इनके पास एक्सपीरियंस और जिस तरीके का परफॉर्मेंस ये करते आ रहे हैं, तो अगर इन जॉनी को आउट नहीं किया, ओपनिंग करेंगे, तो इनको अगर इंडियन टीम ने आउट नहीं किया तो थोड़ी दिक्कत होने वाली, क्योंकि जिस तरीके से इनका परफॉर्मेंस रहा है पिछले मुकाबले में या जिस तरीके से ये एक्सपीरियंस लेते हुए आए हैं तो बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं।
बिल्कुल। हम्म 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 बिल्कुल।
और बेन स्टोक्स कप्तान, तो इनकी जितनी तारीफ की जाए कम है जिस तरीके से इनका परफॉर्मेंस रहता है।
हम्म
लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि यहाँ पे विकेट कीपर फोक्स को बनाया गया, ये एक सोचने वाली बात है क्योंकि अमून अमूमन तौर पर देखा गया कि जॉनी करते हैं विकेट कीपिंग England की ओर से।
एग्जैक्टली। बिल्कुल, यहाँ पे ऑब्वियसली ये क्वेश्चन रहेगा कि आपने जॉनी बेयरस्टो के होते हुए आपने उन्हें विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी नहीं सौंपी, बल्कि यहाँ पे बेन फोक्स को मौका दिया है। अगर आपको बताएं तो बेन फोक्स की काफ़ी समय के बाद England की टेस्ट टीम में वापसी हुई है। उल्टा सिर्फ फोक्स की ही नहीं बल्कि Ollie Pope, Ben Foakes, Rehan Ahmed, Jack Leach, इन सबकी काफ़ी समय के बाद वापसी हुई है। England ने आखिरी टेस्ट सीरीज एशेज खेली थी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, लेकिन वहाँ पर ये चारों ही खिलाड़ी शामिल नहीं थे और अब जाकर इन्हें India के अगेंस्ट मौका मिला है और उसमें भी बेन फोक्स को सीधा बड़ी जिम्मेदारी सौंप दी गई है विकेट कीपिंग की, और जॉनी बेयरस्टो जो इतने कमाल के विकेट कीपर हैं उन्हें मौका नहीं दिया गया है। कहीं ना कहीं फोक्स के आंकड़े भी शानदार है और कहीं ना कहीं बेन स्टोक्स ने भी इनकी तारीफ करी थी कि उन्हें मौका देना भी जरूरी था, वो अच्छे खिलाड़ी है एंड ऑल, तो कहीं ना कहीं उन्हें यहाँ पे ज़्यादा ऊपर तरजीह दी गई है।
बिल्कुल मान्य, और इनकी स्ट्रेटजी इंडियन टीम के स्ट्रेटजी से मिलती जुलती है, जहां इंडियन टीम ने भी ये डिसाइड किया कि केएल राहुल खेलेंगे लेकिन बल्लेबाजी सिर्फ करेंगे, हाँ विकेट कीपिंग नहीं करेंगे।
हम्म एज अ स्पेशलिस्ट बैटर, हाँ
शायद ध्रुव जुरैल तो मुश्किल है, भरत कर सकते हैं विकेट कीपिंग। तो सेम स्ट्रेटजी England भी अपना रही है कि Ben Ben Foakes wicket keeping करेंगे और जॉनी बल्लेबाजी सिर्फ करेंगे।
चांसेस है भरत के।
तो शायद इनका भी यही फोकस है कि इनको पूर्ण रूप से बल्लेबाजी कराएंगे, इन पर ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेंगे क्योंकि इन पर इनके ऊपर प्रेशर कम रहेगा तो निखर के आएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
और जिस तरीके की बल्लेबाजी करते हैं, अब देखने वाली बात होगी कि अगर ये विकेट कीपिंग नहीं करते हैं तो कितना अच्छा बल्लेबाजी करते हैं, क्या खास कर पाएंगे अपने बल्लेबाजी में।
बिल्कुल। ऑब्वियसली अगर विकेट कीपिंग की बात करें, अगर बेस्ट और फोक्स में से तो बेस्ट हो एनी गिवन डे आपके ज़्यादा बेटर आते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए फोक्स को जिम्मेदारी सौंपी गई है।
बिल्कुल
देखने वाली ऑब्वियसली होगी इनकी विकेट कीपिंग की किस तरह के डीआरएस कॉल्स अप लेते हैं, किस तरह की विकेट कीपिंग यहाँ दिखाते हैं, कैचेस किस तरह से लेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होने वाला है।
बिल्कुल
बाकी अगर इनके स्टैट्स की बात करें तो कहीं ना कहीं इनके स्टैट्स वैसे तो ठीक ठाक है। अगर हम कहें तो इन्होंने बीस मैचेस अभी तक कुल टेस्ट में ओवरऑल खेल रखे हैं, जिसकी यहाँ पे छत्तीस इनिंग्स में नाइन हंड्रेड थर्टी फोर रन बनाए हैं। अगर लगातार मौका मिलता तो अपने हज़ार रन भी टेस्ट में कंप्लीट कर सकते हैं, ज़्यादा दूर नहीं है। इनका एवरेज भी यहाँ पे देखा तो बत्तीस का एवरेज है इनका, और दो शतक और चार अर्धशतक लगा रहे हैं, एक सौ बारह not out इनका हाईएस्ट है। मतलब ठीक ठाक आंकड़े हैं बीस मुकाबलों के हिसाब से, फिर भी ठीक है। मतलब देखा जाए तो इनके हजार रन पूरे हो सकते हैं। और बाकी देखने वाली बात होगी यहाँ पे कि किस तरह का परफॉर्मेंस हम यहाँ दिखाते हैं, अगर यहाँ पे England की टीम ने बैक किया है तो।
बिल्कुल बिल्कुल। और England की टीम के पास अपॉर्चुनिटी है कि डिकेट्स हो गए इंडियन टीम को हारे हुए टेस्ट सीरीज अपने मैदान में, अपने सरजमी पे, तो उनके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी।
बिल्कुल
और England ही टीम है जो India को हरा भी चुकी है पहले, तो दोबारा से वो रिवाइव कर सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं।
बिल्कुल
अब देखने वाली बात होगी किस तरीके से परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि जिस तरीके का ये परफॉर्मेंस कर रहे थे, अभी तो टेस्ट है लेकिन ओडीआई में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी पुअर था, काफ़ी ख़राब था।
हम्म
तो इनको पूरी टीम को कमबैक करने की ज़रूरत है, स्ट्रैटेजी चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि थोड़ा अब जो परफॉर्मेंस है मान्य, मुझे लग रहा है कि अब England पहले जैसा प्रदर्शन नहीं कर पा रही, कहीं ना कहीं ख़राब हो रहा है उनका परफॉर्मेंस, चीज़ें थोड़ी बदल रही है।
हम्म बिल्कुल। बाकी देखने वाली बात होगी फिलहाल के लिए अब कि England की टीम अपने इस Playing 11 के साथ किस तरह का प्रदर्शन दिखाती है पहले टेस्ट के मुकाबले में, जो भी India की Playing 11 होगी उसके अगेंस्ट। यहाँ पे टीम England ने तो पहले अपनी Playing 11 का ऐलान कर दिया जब बेन स्टोक्स की कप्तानी में उतरेगी। बड़ा ऑब्वियसली क्वेश्चन रहेगा कि जेम्स एंडरसन को क्यों नहीं खिलाया गया, और दूसरा कि आपने सिर्फ एक यहाँ पे पेसर के साथ आप जा रहे हो, आपने बाकी पेसर्स ऐड नहीं किए, विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी एक दूसरे खिलाड़ी को सौंप दी गई है जॉनी बेयरस्टो के होते हुए।
बिल्कुल।
तो क्वेश्चंस कुछ रहने वाले, लेकिन बाकी परफॉर्मेंस पर डिपेंड करेगा कि परफॉर्मेंस अच्छा आता तो शायद ये क्वेश्चन रेज नहीं होंगे।
बिल्कुल।
बाकी आपको कैसी लगी England की ये Playing 11 कमेंट्स में जरूर बताइए, और जाते जाते Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना।